Hello everyone and welcome to NEET Buddy. NEET का सिलेबस बहुत ही ज़्यादा volatile है। अगर आप उसे revise नहीं करेंगे तो आप उसे बहुत ही जल्दी भूल जाएंगे और एक बार आप उसे भूल जाएंगे तो दोबारा उसे पढ़ना फर्स्ट टाइम पढ़ने की तरह ही होगा। सो, NEET के लिए अगर आप NEET क्रैक करना चाहते हैं, अगर आप उसमें अच्छा स्कोर करना चाहते हैं तो revision is very very important. So आज के इस video में आपको मैं बताऊंगा NEET के लिए revision strategy क्या होनी चाहिए। अब मैं सिलेबस के एंड होने के बाद वाले revision की बात नहीं कर रहा, different levels of revision are there. एक होता है जो आप हर दिन करेंगे, एक होता है जो आप हर वीक करेंगे, एक होता है जो आप मंथ के एंड में करेंगे और एक होता है जो आप सिलेबस के एंड में करते हैं। सो, आज इस video में आपको ये चारों revision के बारे में बताऊंगा और कैसे आप इफेक्टिवली revise करके चीजें याद रख सकते हैं, इसके बारे में आपको इस video में बताऊंगा। सो, ये video एंड तक जरूर देखिएगा, आपको ये जरूर हेल्पफुल लगेगा। एंड अगर आप लोग यहाँ पे नए हैं तो ये चैनल जाके सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए। यहाँ पे हम डेली बायोलॉजी एमसीक्यूज अपलोड करते हैं, साथ ही साथ आप लोग के लिए NEET के टिप्स एंड ट्रिक्स भी लेके आते रहते हैं। So without wasting much time let's get started. So लोग ये अक्सर गलती करते हैं और ये कहते हैं कि सर हम लोग पढ़ते तो है लेकिन हमें याद क्यों नहीं रहता, हम हर चीज पढ़ते हैं लेकिन एक दो दिन के बाद हम सब भूल जाते हैं। After a week when you are giving a test, हमें टेस्ट में तो कुछ याद ही नहीं आता। So the problem that is with your study plan right now कि आप revise नहीं कर रहे। NEET की हर एक चीज बहुत ज्यादा volatile है, चाहे वो फिजिक्स हो, केमिस्ट्री हो, बायोलॉजी हो। अगर आप उसे revise करते नहीं रहेंगे तो वो सारी चीजें आपके दिमाग से निकलती रहेंगी। सो, NEET में revision is very important. ये चीज आपको याद रखना है कि आपने आज कोई चीज पढ़ी है, आपको उसका 90% याद रहेगा। कल वो चीज फिर से अगर आप देखेंगे नहीं तो आपको उसका 50% याद रहेगा, और अगर आपने परसों भी वो चीज revise नहीं की तो वो 30% याद हो जाएगा। And finally at the end of the week जो आप आपका दिमाग रिटेन कर पाता है वो है 10% of what you are reading today. So यहाँ पे बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट चीज आती है जो हम कहते हैं डे आफ्टर revision, जिसके बारे में आगे मैं बताऊंगा कि आज जो पढ़ा है आपने वो दूसरे दिन revise करना है ताकि आप वो सारी चीजें फिर से अपने दिमाग में डाल सकें। सो डे आफ्टर revision के बारे में आगे मैं बताऊंगा मैं। बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट पार्ट आता है आपके NEET की प्रिपरेशन strategy का। एंड फाइनली जो मैं हमेशा कहता रहता हूँ, NEET is a marathon, बहुत लंबी रेस है ये। एक दिन पढ़ने से काम नहीं चलेगा, एक दिन याद रखने से चीजें काम नहीं चलेंगी। मैराथन में क्या होता है, अचानक से एक दिन आप 42 किलोमीटर नहीं भाग सकते ना, हर दिन वो प्रैक्टिस करते रहनी है, आपको बॉडी को वो चीज की आदत पड़नी चाहिए। वैसे ही NEET के लिए हर दिन आपको revision करते रहना है चीजों का, ताकि वो चीज दिमाग में बार बार जाती रहे और वो चीज आपको याद रहे। सो, अब मैं आपको बताऊंगा लेवल्स ऑफ revision. अगर ये लेवल्स ऑफ revision आप अपनी स्टडीज में अप्लाई कर ले तो बहुत ही ज्यादा हेल्पफुल होने वाला है। अब जब मैंने टाइम टेबल बनाया था आप लोग के लिए NEET प्रिपरेशन का, तो मैंने वहां पे कहीं पे स्लॉट्स छोड़ रखे हैं जहाँ पे physics oblique chemistry oblique biology लिख रखा है या मैंने revision लिख रखा है। तो उन स्लॉट्स, वो स्लॉट्स ज्यादा लंबे नहीं है, वो आधे आधे घंटे के स्लॉट्स होंगे। तो उन आधे घंटे में आपने पिछले दिन क्या क्या किया था वो सब revise करना है, और इसको हम बोलते हैं डे आफ्टर revision.
ये मैं अप्लाई करता था अपने में, क्या करता था कि आज मैं जो भी पढ़ूँगा कल शाम को, not in the morning, not in the दिन में, दिन के टाइम में नहीं, शाम को वो सारी चीजें revise करता था। अब revision में आपको उतना टाइम नहीं देना जितना आप पढ़ने के टाइम दे रहे हो। मतलब ये, अगर मैं आज बायोलॉजी का एक चैप्टर दो घंटे में खत्म कर रहा हूँ तो कल revision में I need to finish it within twenty to half an hour, twenty minutes to half an hour, ठीक है। और revision करना कैसे है, आप बायोलॉजी का कोई चीज पढ़ रहे हो तो उसके नोट्स बनाने हैं, नोट्स शॉर्ट शॉर्ट में, पूरा NCERT लिखना is not notes, पूरा NCERT हाईलाइट करना is not highlighting important points. पूरा NCERT इंपॉर्टेंट है, पढ़ते समय पूरा पढ़ना है, लेकिन revision के लिए इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट चीजें लेनी है। जैसे कि revision में आपने सपोज आपने वो पढ़ा है आज classification of animal kingdom, so revision में आपके आ जाएँगे जो टेबल है आखिरी में एनिमल किंगडम का, कौन-कौन सी चीजों में, कौन-कौन से क्लासेस में, कौन-कौन से फाइलम में क्या-क्या चीजें हो रही है और कौन-कौन से फाइलम में क्या-क्या एग्जाम्पल्स है और कैरेक्टरिस्टिक्स क्या है, ये तीन चीजें आपकी revision में आ जाएँगी। और यहाँ पे भी आपको इन डेप्थ नहीं जाना है, ऊपर ऊपर से देखना है ताकि आपने जो कल पढ़ा था वो आपको वापस दिमाग में आ जाए। फिजिक्स का भी ऐसा ही कुछ करना है, आपने आज जो भी डेरिवेशन पढ़ा है, आज जो भी फॉर्मूला पढ़ा है, कल वो revise करना है। और फिजिक्स के लिए डेरिवेशन फॉर्मूला देख के revise नहीं करना, लिख के revise करना है। साथ ही साथ जब आप पहले दिन फिजिक्स के न्यूमेरिकल सॉल्व कर रहे हो तो बहुत सारे सॉल्व करोगे, उसमें से हर टाइप का एक एक टिप करना, टिक करना है जो आपको लगे कि डिफिकल्ट है, अगर मैं ये revise नहीं करूँगा तो पेपर में अगर इस टाइप का क्वेश्चन है तो मैं सॉल्व नहीं कर पाऊँगा, वो दूसरे दिन के revision में प्रैक्टिस करना है। एंड फाइनली केमिस्ट्री, केमिस्ट्री में day after revision is very very important, specially for the organic and inorganic chemistry. Organic inorganic chemistry के रिएक्शंस याद करना लोगों को काफी डिफिकल्ट लगता है, तो आपको क्या करना है उसमें बस एक चीज करनी है, एक शीट लीजिए, उसमें सारे ऑर्गेनिक केमिस्ट्री के रिएक्शंस और दूसरे शीट में सारे इनऑर्गेनिक केमिस्ट्री के रिएक्शंस लीजिए और एवरी ऑल्टरनेट डे ऑर्गेनिक और इनऑर्गेनिक के बीच में ऑल्टरनेट करते हुए उन रिएक्शंस को लिख के याद कीजिए। सो ये है day after revision. It's very important to revise whatever you learning the day after. उसके बाद आता है हमारा वीकली revision. अब वीकली revision थोड़ा लंबा टाइम जाएगा क्योंकि आपने पूरे हफ्ते में क्या पढ़ा था वो आपको revise करना है, and it should be on Sundays और वीकडेज। मतलब ये कि हफ्ते भर में कोई भी एक दिन डिसाइड करो, उस दिन उस हफ्ते भर का या तो revise करो। सपोज आपने वेडनेसडे इवनिंग डिसाइड कर रखा है तो हफ्ते भर में जो भी आपने पढ़ा है वो वेडनेसडे इवनिंग को revise कर लो। या जो मैं करता था संडेज इवनिंग रखे थे मैंने, after the lunch I use to have my lunch at around two two thirty. उसके बाद I use to rest a bit, फिर अराउंड थ्री टू थ्री थर्टी से स्टार्ट करके अराउंड सेवन टू सेवन थर्टी, चार घंटा मैं revision करता था ऑफ एंटायर वीक। एंटायर वीक मैंने बायो में जो भी पढ़ा, एंटायर वीक मैंने फिजिक्स में जो भी पढ़ा, एंटायर वीक मैंने केमिस्ट्री में जो भी पढ़ा।
ये पूरा आपका वीकली revision में आ जाएगा और ये भी बहुत इंपॉर्टेंट है क्योंकि at the end of the week what you are able to retain after the day after revision would be around 40 to 50%. उसको फिर से इंक्रीज करना है 60 टू 70% तक। So weekly revision is very important. फिर आता है हमारा मंथली revision. अब मंथली revision क्या होता है कि आपने महीने भर में जो पढ़ा है वो आपको revise करना है। Either take it the last 2 days या लास्ट वीकेंड। लास्ट 2 डेज मैंने इसलिए रखा है, सी जब मैं revision कहता हूं मैं ये नहीं कह रहा हूं कि आपका डेली शेड्यूल डिस्टर्ब हो। मतलब आपने डिसाइड कर रखा है कि कल मैं ये ये चैप्टर्स नए पढ़ने वाला हूं, वो पढ़ने हैं। Revision is an add on to that, उसके अलावा आप क्या करेंगे। So monthly revision is last 2 days का revision या किसी लास्ट वीकेंड में रख लो, सैटरडे संडे रख लो या किसी भी लास्ट 2 डे में रख लो। अगर फ्राइडे फ्राइडे एंड सैटरडे आ रहा है तो उस दिन कर लो, बट लास्ट 2 डेज में आपने इवनिंग्स में अपना मंथ में, पूरा मंथ में जो भी पढ़ा है वो पूरा revise करना है। अब after the monthly revision you will realise something that you are retaining better. मतलब आपने डाइजेशन पहले एक दिन पढ़ा था, डे आफ्टर revision किया उसका, वीकली revision किया, और जब वो मंथ एंड हुआ उसमें भी आपने डाइजेशन revise कर लिया। सो, एक महीने में आपने वो 3 बार पढ़ लिया उसको, 4 बार आया तो पहले दिन, डे आफ्टर, वीकली, मंथली। और ये चीज आपको करते रहनी है हर एक टॉपिक के साथ। After while you will realise कि you are able to retain better और आप रिकॉल ही बेटर कर पा रहे हो, क्योंकि जब आप चीजें बार बार revise करते हो तो एक विजुअल इम्प्रिंट भी बनता है कि अच्छा हाँ, वहां पे NCERT के इस पेज में इस कोने में मैंने ये नोट लिखा था, NCERT के इस पेज में ये डायग्राम है जिसके नीचे ये लिखा हुआ है। सो एक विजुअल इम्प्रिंट भी बनता है आप जितना ज्यादा revise करोगे। एंड फाइनली जो लोग आखिरी में करते हैं वो है फुल कोर्स revision, और ये आपका होगा एक बार आपने कंप्लीट सिलेबस पूरा कंप्लीट कर लिया। अब फुल कोर्स revision की अगर मैं बात करूं तो क्या होता है उसमें कि आपने जो चीज भी पढ़ा है वो पूरा का पूरा revise करना है। अब फुल कोर्स revision, revision में होता है हर एक चीज को अच्छे से फिर से पढ़ना है। मतलब ये डाइजेशन का day, day, day after revision, weekly revision, monthly revision में हर एक चीज की डिटेल में नहीं जाना है, ऊपर ऊपर से देखना है आपको, ताकि वो विजुअल इम्प्रिंट बने और ये चीजें याद रखिए कहाँ पे आपने क्या चीज पढ़ी थी। फुल कोर्स revision में आपको पूरा का पूरा डाइजेशन चैप्टर फिर से पढ़ना है डिटेल में अच्छे से, एंड एक बार नहीं करना है ये फुल कोर्स revision, जितनी बार हो सके उतनी बार करना है फुल कोर्स revision. और फुल कोर्स revision में भी ऊपर के 2-3 revision टाइप के जो मैंने बताया वो इम्प्लाई करना है। मतलब ये कि आपने पूरा कोर्स खत्म कर लिया, डाइजेशन आप फिर से पढ़ने बैठे, वो डाइजेशन में फिर से आप पढ़ने के बाद भी day after revision, weekly revision, monthly revision apply करना है। सो ये है आपके 4 लेवल के revision. ये revision करना बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। इन 4 लेवल्स को अपने स्टडीज में इंक्लूड कीजिए। You will surely see the change, you will see कि आप ज्यादा चीजें रिटेन कर पा रहे हो, आप ज्यादा अच्छा परफॉर्म कर पा रहे हो इन द वीकली टेस्ट और द मंथली टेस्ट और whatever you are doing to analyse your studies.
So that was the complete revision strategy for you guys जो आप लोगों ने follow करना है if you want to revise for the upcoming NEET exam effectively and if you want to crack the NEET exam. Remember guys, revision and practice is the key to cracking the NEET exam. उसके बिना आपका NEET exam crack नहीं होगा। So कहीं पे भी कोई भी loose ends मत छोड़िए, revise करते रहिए, जो भी चीजें आप पढ़ रहे हैं उसको हर दिन हर वीक revise करते रहिए। So that would be all for this video guys. I'll see you guys in my next video. Till then, all the best and keep working hard. Do like and share this video if you find it helpful, and if you're new out there, don't forget to subscribe to our channel. Thank you guys for watching. Bye bye.